नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं रौनक, रणतंत्र में आपका स्वागत है। दोस्तों देखो, जिंदगी ना खाली ऑस्ट्रेलिया वाले जी रहे हैं, हमारी तो सुबह होती है, शाम होती है, जिंदगी बस यूं ही तमाम होती है। हे ऊपर वाले, अगले जन्म मेरी किस्मत उसी कलम से लिखना जिस कलम से तुमने पैट कमिंस और मिशेल स्टार्क की किस्मत लिखी है। ये लोग इतनी बढ़िया जगह पर रहते हैं जहां एयर पोल्यूशन भी नहीं है, फिर ये वर्ल्ड कप में इंडियन टीम को हरा देते हैं और फैंस को धमका भी देते हैं कि हम आपको चुप करा देंगे, जो कहते हैं वो कर भी देते हैं। वर्ल्ड कप तो इनको इतनी आसानी से मिल जाता है जितनी आसानी से हमको बुध बाजार में चाय का कप नहीं मिलता भैया। और इतना सब करने के बाद पैसा भी यही लोग लेकर जाते हैं, जिनको नहीं पता कि मिचेल स्टार्क के खाते में शाहरुख भैया ने 24.75 करोड़ रुपए जमा कराए हैं, जबकि काव्या मारन ने कमिंस को 20 करोड़ रुपए से ज्यादा दिए हैं। भैया आईपीएल के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है कि 20 करोड़ रुपए का मार्क टूटा है। स्टार्क आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं। उनके वर्ल्ड कप विनिंग कप्तान भी एक साल में इतना रुपया ले गए हैं कि अब जिंदगी भर क्रिकेट न भी खेलें तो भी उनके आने वाली सात नस्लें घर बैठकर ऑनलाइन फूड डिलीवरी ऐप से खाना मंगवा सकती हैं। इतना पैसा कमाया भैया इन लोगों ने।
पैसा ही पैसा होगा।
IPL AUCTION पर हम एक अलग से वीडियो बनाएंगे डिटेल में, लेकिन फिलहाल इस पे एक स्पेशल वीडियो हमने Crico पर भी बनाई है और अपने RJ Raunac चैनल पर भी। दोनों चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जल्दी से उस पर क्लिक करके उस चैनल पर भी पहुंच जाना। अगर वीडियो डल गई होगी तो देख लेना, वरना थोड़े टाइम में डल जाएगी भाई साहब। फिलहाल यहां पर कल वाले मैच की बात कर लेते हैं। हमारी टीम पहुंच गई थी उसी जगह पर जिसका हमसे नाम भी नहीं लिया जाता। हम तो चलो दूर बैठकर देख रहे हैं कि kl rahul, संजू सैमसन जैसे खिलाड़ी जो वहां पर जा रहे हैं उन्हीं को नाम नहीं पता है भैया। कल बीसीसीआई ने भी एक वीडियो निकाली है जिसमें सब खिलाड़ियों से पूछा गया कि कैसे बोलते हैं, सबने गलत बताया, लेकिन लास्ट में सही नाम बता दिया गया, नाम है खबैखा। तो दोस्तों खबैखा में दूसरा वनडे मैच खेला गया, वो भी IPL AUCTION के ही दिन। उस मैच पर दुनिया की उतनी ही नजर थी जितनी कटरीना कैफ के पिक्चर में राजपाल यादव पर होती, ना के बराबर है। SOUTH AFRICA वालों ने पहले बॉलिंग करने का फैसला किया और हमारी बल्लेबाजी में सिर्फ एक ही हाईलाइट थी, वो थे साई सुदर्शन। सुदर्शन ने लगातार दूसरे मैच में हाफ सेंचुरी लगाई और दूसरे ऐसे भारतीय खिलाड़ी बन गए जिन्होंने अपने पहले दो इंटरनेशनल वनडे में दो हाफ सेंचुरी लगाई। उनका खेल देखकर लग रहा है कि वैसे तो उनको मेकशिफ्ट ओपनर बनाया गया है, लेकिन जिस कंसिस्टेंसी और कलाकारी से वो खेल रहे हैं उस हिसाब से वो कई खिलाड़ियों के आगे से कूद कर टीम इंडिया में जगह बना सकते हैं। लेकिन दिक्कत यह भी रही कि बस साई सुदर्शन चले, उनके अलावा kl rahul भी हाफ सेंचुरी बनाए, लेकिन टीम इंडिया पूरे ओवर भी नहीं खेल पाई और दो सौ ग्यारह पर हमारी पूरी की पूरी टीम ऑल आउट हो गई। अब अपने घर पर SOUTH AFRICA को दो सौ बारह रन बनाने में कोई मुश्किल तो नहीं आनी चाहिए थी, आई भी नहीं। उनके ओपनिंग बल्लेबाज Dhoni, sorry I mean Tony, confuse हो गया था क्योंकि टोनी का भी हेयर स्टाइल बिल्कुल वैसा ही है जैसे धोनी का शुरुआती दिनों में हुआ करता था। टोनी भैया ने ओडीआई में अपनी पहली सेंचुरी मार दी। दिक्कत यह है कि गलत टाइम पर मारी, पिछले मैच में मारकर अपना नाम IPL AUCTION में वो दे देते, फिर देखते कि उनका नाम आते ही कैसे दंगे मचते। लेकिन कोई नहीं, टोनी भाई को इस बात का सुकून होगा कि उन्होंने धोनी के हेयर स्टाइल को रखकर छक्का मार के मैच फिनिश किया। थला फॉर अ रीजन। ये SOUTH AFRICA ने दूसरे वनडे में टीम इंडिया को आठ विकेट से हराया और तीन मैचों की श्रृंखला में एक एक की बराबरी कर डाली। तीसरा वनडे मैच कल खेला जाना है, लेकिन कल सुबह हम थोड़ा आईपीएल स्पेशल लेकर आने वाले हैं। सुना है बेंगलुरु वालों की एक बार फिर से सूजी है। थोड़ा सा उनका दुख बांटेंगे, थोड़ा सा उनके मजे भी लेंगे और बहुत ही धांसू वीडियो लेकर आएंगे। वीडियो देखने के लिए चैनल को Subscribe करके जाइएगा। Facebook पे देख रहे हो तो हमारे पेज को जरूर लाइक करिएगा, इंस्टाग्राम पे भी राम राम जरूर बोलेगा। Thank you for watching, see you tomorrow, जय हिंद।